अस्सलाम वालेकुम six class, welcome to Merit to Excel easy learning. आज हम आपके मैथमेटिक्स में चैप्टर नंबर थ्री डिस्कस करेंगे। आपका chapter number three multiples and factors के बारे में है। इसमें आप मल्टीपल्स और फैक्टर्स सीखेंगे, किसी भी नंबर के मल्टीपल्स क्या होते हैं और फैक्टर्स क्या होते हैं। तो एक्सरसाइज नंबर 3.1 देखें, write the first four multiples of part B 22, part C 45। किसी भी नंबर के मल्टीपल्स वो तमाम नंबर्स होते हैं जिनको हम 1 2 3 4 5 इसी तरह सो ऑन मल्टीप्लाई करते चले जाएं और हमारे पास रिजल्ट आता जाए। मल्टीपल का मतलब होता है टेबल पढ़ना। अगर हम 2 के मल्टीपल फाइंड आउट करना चाहते हैं that means कि 2 multiply 1 is equal to 2 multiply by 2 is equal to 4, 2 multiply by 3 is equal to 6, 2 multiply by 4 is equal to 8, 2 multiply by 5 is equal to 10। तो ये जो 2 4 6 8 10 हैं ये सब 2 के मल्टीपल्स हैं। अब देखिए हमने पहले 1 से मल्टीप्लाई किया, फिर 2 से, 3 से, 4 से, 5 से। अब अगर हम इसको एज टेबल पढ़ें तो 2 वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन। इसका मतलब किसी भी नंबर के मल्टीपल्स अगर हमें चाहिए हों तो हम टेबल पढ़ लेते हैं, या किसी भी नंबर के मल्टीपल्स लेने के लिए हम उसको 1 2 3 4 5 6 7 8 इसी तरह तरतीब से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो जो नंबर हासिल होते हैं वो उसके मल्टीपल्स होते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, write the first four multiples of 18, 22, 45। यहाँ पे हमें तीन पार्ट्स दिए गए हैं और तीनों पार्ट्स का कहा गया है कि first four multiples find out करने हैं हमें। तो फर्स्ट फोर मल्टीपल 18 के हमारे पास क्या होंगे, 18 वन ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर, एटीन फोर ज़ा सेवेंटी टू। तो 1 2 3 4, तो ये 18 के फर्स्ट फोर मल्टीपल्स हैं। इस तरह 22, 22 वन ज़ा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू टू ज़ा फोर्टी फोर, ट्वेंटी टू थ्री ज़ा सिक्सटी सिक्स, ट्वेंटी टू फोर ज़ा एटी एट। तो 1 2 3 4 ये हमारे पास इसके मल्टीपल्स हैं। नेक्स्ट सी पार्ट देखिए 45, 45 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे, 45 वन ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइन्टी, फोर्टी फाइव थ्री ज़ा वन थर्टी फाइव, फोर्टी फाइव फोर ज़ा वन एटी, वन टू थ्री फोर। तो ये हमारे पास 45 के फर्स्ट फोर मल्टीपल्स बनते हैं। Question number 2, list the multiples of 13 less than 95। 13 के मल्टीपल्स हमें लिखने हैं जो कि 95 से कम हों। 13 के मल्टीपल्स वो तमाम मल्टीपल्स जो 95 से कम हों। Multiples of 13 less than 19। 13 को 1 से मल्टीप्लाई किया, 13 वन ज़ा थर्टीन, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन, थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू, थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, थर्टीन सिक्स ज़ा सेवेंटी एट। अब अगर हम यहाँ पे 13 को 8 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास ग्रेटर देन 95 बन जाएगा। तो हमें लेस देन 95 ही मालूम करने हैं। तो इसका मतलब ये हमारे पास ऐसे मल्टीपल्स हैं थर्टीन के जो लेस देन नाइन्टी फाइव हैं। Question number five find all the possible factors of thirty five. पहले आपने मल्टीपल सीखे, अब आपको फैक्टर्स सीखने हैं। फैक्टर्स किसी भी नंबर को डिवाइड करने वाले तमाम एलिमेंट्स या तमाम नंबर होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखता हूँ टेन, टेन के आपके पास फैक्टर्स क्या हैं? देखिए टेन को कौन कौन सा नंबर डिवाइड कर सकता है। फैक्टर्स वो नंबर होते हैं जो उस नंबर को डिवाइड कर सकते हैं। टेन को वन डिवाइड कर सकता है, इस तरह टू फाइव ज़ा टेन, इसका मतलब टू भी टेन को डिवाइड कर सकता है, टू भी टेन का फैक्टर है। थ्री टेन को डिवाइड नहीं कर सकता, इसका मतलब थ्री टेन का फैक्टर नहीं है। फोर टेन को डिवाइड नहीं कर सकता, that means four भी टेन का फैक्टर नहीं। फाइव टू ज़ा टेन, फाइव डिवाइड कर सकता है टेन को, तो फाइव टेन का फैक्टर है। कोई भी नंबर जो डिवाइड कर सकता हो वो उस नंबर का फैक्टर कहलाएगा। अब सिक्स है, टेन को डिवाइड नहीं कर सकेगा, that means कि फैक्टर नहीं है। सेवन टेन को डिवाइड नहीं कर सकता, सेवन भी फैक्टर नहीं। एट टेन को डिवाइड नहीं कर सकता, एट भी फैक्टर नहीं। नाइन टेन को डिवाइड नहीं कर सकता, नाइन भी इसका फैक्टर नहीं। लेकिन टेन खुद को डिवाइड कर सकता है, टेन वन ज़ा टेन, इसका मतलब टेन भी टेन का फैक्टर है। तो फैक्टर वो तमाम नंबर्स जो किसी भी दिए गए नंबर को डिवाइड कर सकते हों उसके फैक्टर्स कहलाते हैं। Find all the possible factors of thirty five. Thirty five के हमने पॉसिबल फैक्टर्स देखने हैं। वन हर एक का फैक्टर होता है, ये भी ध्यान में रखिएगा, क्योंकि वन हर नंबर को, भले वो प्राइम नंबर हो, कंपोजिट नंबर हो, या ऑड नंबर हो, इवन नंबर हो, वन तमाम नंबर्स को डिवाइड कर सकता है। तो वन सबसे पहले तो वन लिखेंगे, थर्टी फाइव वन ज़ा थर्टी फाइव। उसके बाद टू थर्टी फाइव को डिवाइड नहीं करेगा, टू इसका फैक्टर नहीं। थ्री डिवाइड नहीं करेगा, थ्री भी इसका फैक्टर नहीं। इसी तरह फोर डिवाइड नहीं कर सकता, फोर भी इसका फैक्टर नहीं। फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, इसका मतलब फाइव थर्टी फाइव का फैक्टर है, क्योंकि फाइव के टेबल में थर्टी फाइव आ जाता है। सिक्स के टेबल में थर्टी फाइव नहीं आता, सिक्स इसको डिवाइड नहीं कर सकता, तो सिक्स इसका फैक्टर नहीं। सेवन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, इसका मतलब ये भी इसका फैक्टर है। एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, ये आगे सो ऑन जितने भी नंबर्स हैं ये थर्टी फाइव को डिवाइड नहीं कर सकते, इन नंबर्स के टेबल में थर्टी फाइव नहीं आता, लेकिन थर्टी फाइव खुद को डिवाइड कर सकता है। थर्टी फाइव वन ज़ा थर्टी फाइव, इसलिए थर्टी फाइव भी इसका फैक्टर है। इस तरह question number six, find the factors of forty eight, one seventy five, one twenty five. Forty eight के फैक्टर्स, फोर्टी एट को डिवाइड करने वाले नंबर, वो तमाम नंबर जो फोर्टी एट को डिवाइड कर सकते हैं वो फोर्टी एट के फैक्टर्स होंगे। जैसे वन फोर्टी एट को डिवाइड कर सकता है, फोर्टी एट वन ज़ा फोर्टी एट, टू फोर्टी एट को डिवाइड कर सकता है, थ्री फोर्टी एट को डिवाइड कर सकता है, four, six, eight, twelve, sixteen, twenty four and forty eight. ये तमाम ऐसे नंबर्स हैं जो फोर्टी एट को डिवाइड कर सकते हैं, लिहाजा ये तमाम ऐसे नंबर्स हैं जो फोर्टी एट के फैक्टर्स हैं। उसके बाद वन सेवेंटी फाइव, ये आपने ख़ुद इनको फाइंड आउट करना है, ये आपका होमवर्क है। इसी तरह 121 के तमाम फैक्टर्स भी आपने ख़ुद फाइंड आउट करने हैं, ये भी आपका होमवर्क है। Exercise number 3.2। Exercise number 3.2 में आप odd number, even number, prime number और कंपोजिट नंबर का कॉन्सेप्ट सीखेंगे। ऑड नंबर ऐसे नंबर जो 2 से डिविजिबल ना हो और जो 2 से डिवाइड हो सकते हैं वो इवन नंबर कहलाते हैं। Circle the odd numbers. अब ऑड नंबर्स ऐसा नंबर, ऑड नंबर मीन्स ऐसे नंबर जो 2 से डिवाइड नहीं हो सकते, जैसे 1, 3, 5, 7, 9, ये ऐसे नंबर हैं जो 2 से डिवाइड नहीं हो सकते। अब अगर हमारे पास कोई बड़ा नंबर आ जाता है तो उसका लास्ट वाला नंबर हम देखेंगे कि लास्ट वाले नंबर पे 1, 3, 5, 7 या 9 तो नहीं, अगर इनमें से कोई नंबर किसी भी नंबर के लास्ट में है तो that means कि वो कंसिडर किया जाएगा कि ये एक ऑड नंबर है। और अगर 0, 2, 4, 6, 8 आ जाता है तो that means कि वो एक इवन नंबर है। जैसे देखें मैं लिखता हूँ 1 7 2 8 1, अब लास्ट में क्या आ गया 1, और 1 क्या है, एक ऑड नंबर है, इसका मतलब ये पूरा नंबर ऑड नंबर कहलाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन की तरफ। सर्कल the odd numbers, इनमें से ऑड नंबर्स को हमने फाइंड करना है। किसी भी नंबर के लास्ट नंबर को देखें 1 3 5 7 9, अगर इनमें से कोई नंबर लास्ट में आता है तो that means कि वो पूरा नंबर ऑड नंबर कंसिडर किया जाएगा, और अगर 0 2 4 6 8 आ जाता है तो वो इवन नंबर कंसिडर किया जाएगा। अब इसमें लास्ट में देखें क्या है, 5, तो that means कि ये एक ऑड नंबर है। इसके लास्ट में 7 है, ये भी एक ऑड नंबर है, इसको भी सर्कल करेंगे। इसके लास्ट में 7 है, ये भी एक ऑड नंबर है, लेकिन इसमें लास्ट नंबर 2 है, तो that means कि ये एक इवन नंबर है, इसको छोड़ देंगे। नेक्स्ट 106 लास्ट में 6 है, ये भी एक इवन नंबर है। 858 इसके लास्ट में 8 है, इसको भी छोड़ देंगे, ये भी एक इवन नंबर है। यहाँ पर लास्ट में 0 है, इसका मतलब ये भी इवन नंबर है। यहाँ पे लास्ट में 3 है, तो that means कि ये एक ऑड नंबर है। यहाँ पे लास्ट नंबर 5 है, इसका मतलब ये भी ऑड नंबर है। यहाँ पे लास्ट में 0 है, तो that means कि ये एक इवन नंबर है। तो हमारे पास ऑड नंबर आए 25, 197, 297, 965 एंड 523। तो ये हमारे पास ऑड नंबर हैं जो हमने सर्कल आउट किए हैं। Question number 2, fill in the blanks with prime और कंपोजिट। अब, अब प्राइम और कंपोजिट कौन से नंबर होते हैं? प्राइम नंबर ऐसे नंबर होते हैं जिनको कोई दूसरा नंबर डिवाइड नहीं कर सकता, अलबत्ता ये दूसरे नंबर्स को डिवाइड कर सकते हैं। कंपोजिट नंबर ऐसे नंबर होते हैं जिनको दूसरे नंबर डिवाइड कर लेते हैं, जैसे 6, 6 is divisible by 2, 3 to ज़ा 6, तो ये डिवाइड हो गया, लिहाजा ये एक कंपोजिट नंबर है। जो नंबर डिवाइड हो जाएगा वो कंपोजिट है, जो नंबर डिवाइड नहीं हो सकता वो प्राइम नंबर है। जैसे 3, थ्री एक प्राइम नंबर है, क्योंकि थ्री को कोई नंबर डिवाइड नहीं कर सकता। टू थ्री को डिवाइड नहीं कर सकता, फोर थ्री को डिवाइड नहीं कर सकता, फाइव थ्री को डिवाइड नहीं कर सकता, सिक्स थ्री को डिवाइड नहीं कर सकता, लेकिन थ्री बाकी नंबर्स को डिवाइड कर सकता है, जैसे सिक्स, नाइन, ट्वेल्व, फिफ्टीन, ये थ्री बाकी सबको डिवाइड कर सकता है, लेकिन थ्री को कोई नंबर डिवाइड नहीं कर सकता। तो that means कि ये एक प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर मीन्स ऐसे नंबर जिनको कोई दूसरा नंबर डिवाइड ना कर सकता हो, ये खुद को डिवाइड कर सकते हैं, कोई दूसरा नंबर इनको डिवाइड नहीं कर सकता, और जो नंबर किसी दूसरे नंबर से डिविजिबल हो वो कंपोजिट नंबर होगा। Part A sixteen is a dash number. देखिए सिक्सटीन टू से डिविजिबल है, तो that means कि ये एक कंपोजिट नंबर है। हम लिखेंगे composite number. Fifty five is a dash number, fifty five भी फाइव से डिविजिबल है, ये भी कंपोजिट हो गया। Ninety three is a dash number, ninety three three से डिविजिबल है, लिहाजा ये भी कंपोजिट हो गया। One zero two zero is a dash number, last में ज़ीरो आ गया, तो that means कि ये भी कंपोजिट नंबर है। किसी भी नंबर के एंड पे zero two four six eight आ जाए तो वो भी कंपोजिट नंबर कहलाता है। One three five three, three से डिविजिबल है, it's also a composite number. तो यहाँ पे जो भी दिए गए हैं वो सब कंपोजिट नंबर हैं। Question number four, circle the numbers divisible by two. इन तमाम नंबर को सर्कल कीजिए जो टू से डिविजिबल हैं, जिन्हें टू डिवाइड कर सकता है। किसी भी नंबर के एंड पे याद रखिएगा ज़ीरो आ जाए, टू आ जाए, फोर आ जाए, सिक्स आ जाए या एट आ जाए तो वो टू से डिविजिबल हैं, टू इन सब नंबर्स को डिवाइड कर सकता है। अब पहला नंबर देखें एटी फाइव, एटी फाइव के एंड पे फाइव है तो इसका मतलब टू से डिविजिबल नहीं है। सिक्सटी नाइन के एंड पे नाइन है तो टू से डिविजिबल नहीं, लेकिन टू हंड्रेड के एंड पे ज़ीरो है तो that means कि ये टू से डिविजिबल है। एटी फोर के एंड पे फोर है तो that means ये भी टू से डिविजिबल है। फिफ्टी सिक्स के एंड पे सिक्स है, ये भी टू से डिविजिबल है। फोर्टीन भी टू से डिविजिबल है। फिफ्टी फाइव के एंड पे फाइव है तो ये टू से डिविजिबल नहीं है। फिफ्टी थ्री के एंड पे थ्री है तो ये भी टू से डिविजिबल नहीं है। Exercise number three point three, factorize into prime factors. अब हमें फैक्टराइजेशन भी सीखनी है कि हम किसी भी नंबर को फैक्टराइज कैसे करते हैं, वो भी प्राइम नंबर्स में। क्वेश्चन के पार्ट्स दिए गए हैं fifty two, one fifty six, one zero two eight, double four six. तो मैं यहाँ पे वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स को सॉल्व करूँगा, बाकी के पार्ट्स आपने खुद सॉल्व करने हैं। वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, सबसे पहले हम देखेंगे क्या ये टू से डिविजिबल है। अगर टू से डिविजिबल है तो प्राइम नंबर हमारे पास two three five seven इलेवन। तो ये जिस तरह हमारे पास प्राइम नंबर की तरतीब है, सबसे पहले हम देखेंगे टू से नंबर डिविजिबल है तो डिवाइड करेंगे, अगर टू से डिविजिबल नहीं है तो फिर थ्री को चेक करेंगे। इसी तरह अगर थ्री से नहीं है तो फाइव से चेक करेंगे, फाइव से नहीं है तो सेवन से चेक करेंगे। हम ये देखेंगे कि कौन से प्राइम नंबर से जो गिवन नंबर है ये डिविजिबल है, तो जिससे भी डिविजिबल होगा हम उससे डिवाइड करेंगे। वन फिफ्टी सिक्स के एंड पे चूँकि सिक्स है इसलिए ये टू से डिविजिबल है, लिहाजा हम इसे टू से डिवाइड करेंगे। One hundred fifty six divided by two, seven to ज़ा फोर्टीन, वन कैरी, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सेवेंटी एट आ गया। सेवेंटी एट के एंड पे एट है, that means ये अगेन टू से डिविजिबल है, टू से डिवाइड करेंगे थर्टी नाइन आ जाएगा। अब थर्टी नाइन के एंड पे नाइन है, इसका मतलब ये टू से डिविजिबल नहीं है। फिर हम अगला प्राइम नंबर देखेंगे थ्री, थ्री से ये डिविजिबल है, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थर्टीन आ गया। थर्टीन खुद थर्टीन से डिविजिबल है, लिहाजा थर्टीन वन ज़ा थर्टीन। तो one hundred fifty six is equal to हमारे पास ये जो फैक्टराइजेशन आई है ये हम ये लिखेंगे two multiply two multiply three multiply thirteen, तो ये इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन बनेंगे। Question number two, factorize and express into index notation. अब हमें इनको फैक्टराइज भी करना है, then इन्हें इंडेक्स नोटेशन में भी, इंडेक्स नोटेशन का मतलब है पावर की फॉर्म में भी लिखना है। Sixty eight, two hundred twenty, seven hundred sixty eight, five hundred twenty five, eight hundred sixty six. सबसे पहले हमारे पास सिक्सटी एट है, सिक्सटी एट की फैक्टराइजेशन बनाएंगे, टू से डिविजिबल है थर्टी फोर आ जाएगा, अगेन टू से डिविजिबल है सेवनटीन आ जाएगा, सेवनटीन एक प्राइम नंबर है लिहाजा सेवनटीन से ही डिवाइड होगा, वन आ जाएगा। ये इसके फैक्टर्स आए, फैक्टर्स लिखेंगे sixty eight is equal to, अब टू मल्टीप्लाई टू देखें एक पेयर बन रहा है, एक स्क्वायर की फॉर्म में हमारे पास पेयर बन रहा है, लिहाजा टू मल्टीप्लाई टू का मतलब है two square multiply seventeen one time है तो सेवनटीन वन टाइम ही लिखेंगे। तो ये जो हमारे पास फॉर्म बनी है इसे हम कहते हैं इंडेक्स नोटेशन, एक्सपोनेंशियल फॉर्म, ये आपके पास इंडेक्स नोटेशन में आ गया। तो बाकी के ये जो पार्ट्स हैं ये आपने खुद सॉल्व करने हैं, ये आपका होमवर्क है। Exercise number three point four, find LCM by common multiplication method. LCM mean least common multiple, least common multiple LCM. LCM find out करने के मुख्तलिफ मेथड्स हैं, जैसे कॉमन मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, इसी तरह प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड है, डिवीजन मेथड है। सबसे पहले हम सीखेंगे LCM by common multiplication. Part A दिया गया six nine twelve. Common multiplication method में हमारे पास जो नंबर्स दिए जाते हैं हम उनके मल्टीपल्स लिखते हैं, यानी टेबल पढ़ते हैं, या सिक्स है यहाँ पे सिक्स का टेबल आप पढ़ते जाएं और साथ साथ लिखते हैं। सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, सो ऑन। दूसरा नंबर हमारे पास नाइन है। इस तरह नाइन का टेबल आप पढ़ेंगे, nine, eighteen, twenty seven, thirty six, forty five, fifty four, sixty three, so on. इस तरह ट्वेल्व है, ट्वेल्व का टेबल, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, इस तरह फोर्टी एट, सिक्सटी, सेवेंटी टू, तो आप लिखते चले जाएंगे। लीस्ट कॉमन मल्टीपल, सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल देखें कौन सा है, सबसे छोटा तीनों में पाया जाने वाला नंबर कौन सा है, ये आपने यहाँ पे ढूंढना है। देखें सिक्स से शुरू होता है, six, twelve, eighteen, twenty four, thirty, thirty six, forty two. अब इसको अगर हम देखें तो थर्टी सिक्स यहाँ भी आ गया, थर्टी सिक्स यहाँ भी आ गया। इसके बाद अगर हम इसको देखें तो थर्टी सिक्स यहाँ भी आ गया। आगे ट्वेल्व यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं, यहाँ भी है, यहाँ भी है, लेकिन नाइन के टेबल में या नाइन के मल्टीपल्स में ट्वेल्व नहीं है। ट्वेंटी फोर यहाँ पे है लेकिन यहाँ नहीं है, सिक्स में है, नाइन में नहीं। तो ऐसा नंबर जो तीनों में कॉमन पाया जा रहा है वो थर्टी सिक्स है। तो that means कि थर्टी सिक्स ही लीस्ट कॉमन मल्टीपल या एल सी एम है। L C M of six, nine, twelve is thirty six. This is called LCM by common multiplication method. Question number two, find LCM by prime factorization method. अब हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से एलसीएम फाइंड करेंगे। अभी जैसे आपने प्राइम नंबर से फैक्टराइजेशन सीखी है तो इसमें एलसीएम फाइंड आउट करते हुए हम प्राइम नंबर से ही डिवाइड करेंगे, किसी और कंपोजिट नंबर से हम डिवाइड नहीं कर सकते। क्वेश्चन गिवन है 45, 85 एंड 125। 45 की फैक्टराइजेशन बनाएंगे, 85 की बनाएंगे, 125 की अलग अलग फैक्टराइजेशन बनाएंगे। 45 की बनाए, 3 से डिविजिबल है, 15 आ गया, अगेन 3 से डिविजिबल है, 5 आ गया, 5 से डिविजिबल है तो 1 आ गया। 85 को 5 से डिवाइड करेंगे, 17, 17 एक प्राइम नंबर है लिहाजा 17 से ही डिवाइड होगा, 1 आ जाएगा। 125 को 5 से डिवाइड करें, 25 आएगा। अब 25 को 5 से डिवाइड करें तो 5 आएगा, 5 को 5 से डिवाइड किया 1 आ जाएगा। अब 45, 85 और 125 के जितने भी हमारे पास फैक्टर्स आए हैं वो हम लिखेंगे। 45 का 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 5, 85 का हमारे पास आया 5 मल्टीप्लाई 17, 125 का 5 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 5। इन तीनों में कॉमन फैक्टर्स देखेंगे, इन तीनों में कॉमन फैक्टर कौन सा है? देखिए 5 यहाँ भी है, यहाँ भी है और यहाँ भी है, इसका मतलब 5 कॉमन फैक्टर है। सो हम 5 को एज कॉमन फैक्टर लिखेंगे। अनकॉमन फैक्टर्स, 5 जो हमने कॉमन फैक्टर निकाला, इसके अलावा हमारे पास क्या बच गया वो सारे हम नंबर्स यहाँ लिखेंगे। 3 बच गया, 3 बच गया, 3 मल्टीप्लाई 3, 85 में हमारे पास 17 बच गया, 17 लिखेंगे। 125 में हमारे पास 5 मल्टीप्लाई 5 बचा तो हम 5 मल्टीप्लाई 5 लिखेंगे। अब इन जितने भी नंबर्स बचे हैं अब इनको हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 17 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 5, तो ये हमारे पास इसका रिजल्ट आया 3825। एलसीएम के लिए common factor multiply by uncommon factor, common factor हमारे पास 5 और अनकॉमन फैक्टर 3825, इन दोनों को आपस में हम मल्टीप्लाई करेंगे। 5 मल्टीप्लाई 3825, दोनों को मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास रिजल्ट क्या आया, nineteen thousand one hundred twenty five. So LCM of forty five, eighty five, one twenty five is nineteen thousand one hundred twenty five. LCM by prime factorization, इसमें हम कॉमन नंबर और अनकॉमन नंबर दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास एलसीएम आता है। Question number three, calculate the LCM by division method. अब एलसीएम को हम डिवीजन मेथड से कैलकुलेट करेंगे। दो मेथड्स आप सीख चुके हैं, तीसरा मेथड है division method. Given question is thirty six, forty eight, seventy two. अब जितने भी आपको नंबर दिए, जैसे यहाँ पे तीन दिए गए हैं, चार भी दिए जा सकते हैं, पाँच, छः, सात, दो भी दिए जा सकते हैं। इनका एलसीएम हम एक ही बार फैक्टराइज के मेथड से एक ही बार किसी एक नंबर से डिवाइड करके, अब इस मेथड में दो नंबर दिए जाएं, तीन या चार, उन तमाम नंबर्स को हम किसी एक नंबर से डिवाइड करके शॉर्ट फॉर्म में लाते चले जाते हैं और लास्ट में हमारे पास प्राइम नंबर बचने चाहिए। तो जब प्राइम नंबर बच जाते हैं तो उनको आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो वो हमारा एलसीएम बनता है। जैसे thirty six, forty eight, seventy two, आप इस तरह लिखेंगे thirty six, forty eight, seventy two, और देखें तीनों नंबर टू से डिविजिबल हैं। टू एक प्राइम नंबर है, लिहाजा टू से तीनों को डिवाइड करेंगे। थर्टी सिक्स को डिवाइड किया तो एटीन आया, ये इसके नीचे लिखेंगे। फोर्टी एट को टू से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फोर आएगा, ये इसके नीचे लिखेंगे। सेवेंटी टू को टू से डिवाइड करेंगे तो थर्टी सिक्स आएगा, ये इसके नीचे लिखेंगे। अगेन एट फोर सिक्स, इनके एंड पे अगेन एट फोर सिक्स बच रहा है, इसका मतलब ये फिर टू से डिविजिबल है। अगेन टू से डिवाइड करेंगे नाइन ट्वेल्व एटीन आएगा। अगेन टू से डिवाइड करेंगे, चूँकि आप हमारे पास दो नंबर ऐसे हैं, मिनिमम दो नंबर ऐसे हैं जो टू से डिवाइड हो रहे हैं, लिहाजा हम टू से डिवाइड, ये टू से डिवाइड नहीं हो रहा, इसको एज it is लिखेंगे। नाइन ट्वेल्व टू से डिवाइड हो रहा है, सिक्स आ गया। एटीन को टू से डिवाइड करेंगे नाइन आ जाएगा। अगेन सिक्स टू से डिवाइड हो रहा है, लिहाजा हम सिक्स को भी टू से डिवाइड करके शॉर्ट फॉर्म में लाएंगे। नाइन को एज इट इज़ लिखेंगे, थ्री टू ज़ा सिक्स, नाइन को एज इट इज़। अब कोई भी नंबर टू से डिवाइड नहीं हो रहा, अब ये तीनों नंबर थ्री से डिवाइड हो रहे हैं, लिहाजा हम थ्री से डिवाइड करेंगे। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो हमारे पास आ गया थ्री वन थ्री। अगेन थ्री से, चूँकि मिनिमम दो नंबर अभी मौजूद हैं जो थ्री से डिवाइड हो सकते हैं, लिहाजा थ्री से डिवाइड करें, थ्री वन ज़ा थ्री, वन का वन लिखेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री। तो ये हमारे पास जो, तो ये जो हमारे पास नंबर आए हैं, हम इनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास इसका एलसीएम बनेगा one hundred forty four. This is called LCM by division method. इसी के साथ आपका आज का लेक्चर कंप्लीट हुआ। डियर स्टूडेंट्स, जो आपको पढ़ाया गया है इसको बार-बार देखिए अपने वीडियो को, और कहीं से अगर कन्फ्यूजन हो उस स्टेप को बार-बार सुनें। जो होमवर्क दिया गया है वो आपने अपनी कॉपीज़ पे जैसे आपको बताया गया है, जैसे आपको सिखाया गया है, उस तरह आपने होमवर्क करना है। ये तमाम काम आपने डिस्ट्रीब्यूट करना है डेज़ पे। आपके पास फोर डेज़ हैं, आपने ये तमाम काम अपने डेज़ पे डिस्ट्रीब्यूट करना है। आपके पास फोर डेज़ वर्किंग के हैं और नेक्स्ट टू डेज़ रिवीजन के हैं। तो डे वन में आपने एक्सरसाइज नंबर थ्री पॉइंट वन करनी है। डे टू में आपने एक्सरसाइज नंबर थ्री पॉइंट टू करनी है। डे थ्री में आपने एक्सरसाइज नंबर थ्री पॉइंट थ्री करनी है। डे फोर में आपने एक्सरसाइज नंबर थ्री पॉइंट फोर solve करनी है। और डे फोर के बाद डे फाइव और डे सिक्स आपका रिवीजन है। जितने भी आपने क्वेश्चन किए होंगे उनको आपने रिवाइज़ करना है। डियर स्टूडेंट्स, अपना, अपने पेरेंट्स का, अपने बहन भाइयों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।